Confidence भी आपको इन बच्चों को देना होगा Last में बस इतना बोलूँगी आप लोग Government School की उपज है मैं बहुत जादा इज़त करती हूँ Government Schools की सबसे बड़ा reason है क्योंकि सरकारी स्कूल न होते तो एक गरीब बच्चा कभी भी न पढ़ पाता और ये भी इतिहास के facts हैं कि जितने बच्चे सरकारी स्कूल से निकले हैं वो IS officer बने हैं, H.S. officer बने हैं डॉक्टर बने हैं, एंजिनस बने हैं तो कभी भी अपने आपको कम नहीं समझना Private School वाले बच्चों से कभी भी नहीं समझना कम क्योंकि अगर तुमने confidence खो दिया तो private school वाले तुम्हें वहीं पे confidence level पे मार देंगे और बोलेंगे नहीं तुम तो सरकारी स्कूल से हो time change हो गया है government, हर एक government कोशिश करती है कि सरकारी स्कूल में अच्छे infrastructure provide किया जाए, चाहे वो सवच भारत सभियांता वोल आया जाए, desk benches ensure किये जाए, digital boards ensure किये जाए, विद्यांजली प्रोग्राम कितनी schemes है आपकी सरकार की सरकार की कोशिश तो आप तक बहतर से बहतर पहुचाना है, लेकिन हम teachers सरकारी स्कूल के teachers की सबसे जादा salary होती है, मुझसे सरकारी स्कूल के teachers ले रहे हैं, अपनी salary को justify करना पड़ेगा, वरना private school के teachers कहते हैं कि हमारी salary भी इतनी नहीं है, और हम मेहनत भी बहुत करते हैं, तो मेरी आप सभी से request है, हम अपनी salary के एक-एक पैसे को justify करें और यह दिखा गए कि सरकारी स्कूल के teachers जो है, वो भी किसी से कम नहीं है, क्यों? तो कि आप exam qualify करके इतने बड़े पदबर बैठें, तो आप लोगों ठोकी चीज नहीं है, बट जो एक society में बन गया हुआ है, कि सरकारी स्कूल के teachers काम हर काम जो बचारे teachers है, वो आप लोग कर रहे हैं, जाए वो मिटे मील का काम है, हर काम जो है, वो teacher कर रहा है, तो वो पढ़ाएगा कब, मैं मानती हूँ, यह भी एक institutional administrative है, बट, बट, having said that, जो है, जितना है, उसी में best deliver करना है, यही तो हम को super human बनाई रहा है, otherwise हम में और बाकियों में क्या difference है, तो यह सारा का सारा teachers के लिए था, तो बच्चों बस इतना ही बोलना चाहूंगी, अपने देश से प्यार करते रहूं, तुमारा हर एक act जो है, वो देश के लिए होना चाहिए, कुछ बनना है, देश के लिए बनना है, कुछ करना है, देश के लिए करना है, और यहां जितने मेरे बच्चे हैं, आप लोग तो बड़े हो चुके हो, आपकी जो next stage आने वाली है, वो फिर college में मैं मैं आन सकती हूं, college ऐसा दूसरा parameter होगा, जहां कुमारी जिंदगी डिसाइड होगी, आज ही सोच के जाना करना क्या है और जो भी करो, उसमें बहतरीन बनो, बस मेरी यही इच्छा है, और अंत में हमेशा में एक line बोलती हूं, कि सीडिया उनको मुबारक हो, जिनको छट तक जाना है, अपनी मंजिल तो आस्मान है, हमें अपना रस्ता खुद बनाना है, जै हिंद, जै भार्ट, थैंकी